संगम नगरी prayagraj में अगले साल 2025 में 13 जनवरी से शुरू होने जा रहे विश्व के सबसे बड़े धार्मिक मेले mahakumbh का आयोजन होने जा रहा है। संगम की रेती पर पूरे दो महीने तक संगम की धारा में जहां करोड़ों श्रद्धालुओं की आस्था की डुबकी लगेगी, वहीं गंगा, जमुना और अदृश्य सरस्वती के संगम पर भक्ति की धारा में श्रद्धालु पूरी तरह से सराबोर नजर आएंगे। पूरे विश्व में mahakumbh मेले का डंका बजे, इसके लिए यूपी सरकार की तरफ से इसको हाईटेक बनाने के लिए prayagraj में संगम के साथ पूरे शहर की तस्वीर बदलने की कवायद जारी है। श्रद्धालुओं को किसी तरह की परेशानी न हो, इसके लिए हर मुकम्मल इंतजाम उनके लिए किए जा रहे हैं। आपको बता दें, mahakumbh 2025 को लेकर अखाड़ों को भूमि आवंटन कर दिया गया है। वहीं अब संगम में mahakumbh के दौरान श्रद्धालुओं के खान पान का भी ख्याल रखा जा रहा है। बात करें अगर मेले क्षेत्र की, तो यहाँ खाने पीने के चीज़ों की दुकानों के आवंटन की शुरुआत हो चुकी है। दुकानों को प्राइम लोकेशन में आवंटित की जा रही एक एक ज़मीन की कीमत लाखों में बताई जा रही है। वैसे तो संगम के पास इन दुकानों के आवंटन के लिए हर साल टेंडर निकाले जाते हैं और हर दुकानदार को साल भर के लिए उसको दी जाती है और ज़मीन का प्रेस रखा जाता है। लेकिन इस बार 12 साल बाद लगने जा रहे mahakumbh 2025 के दौरान नाश्ते की दुकानों का रेट बानवे लाख और 75 लाख तक पहुंच गया है। मेला क्षेत्र में संगम परेड ग्राउंड पर हर बार नाश्ते और अन्य चीज़ों की खाने पीने की दुकानें लगती हैं। संगम नगरी prayagraj में हर साल माघ मेला भी लगता है। छः साल बाद कुंभ और 12 साल के बाद mahakumbh का आयोजन होता है। इस बड़े मेले के आयोजन के दौरान मेला प्राधिकरण के द्वारा जारी गाइडलाइंस के अनुसार दुकानदारों को ऑनलाइन प्रक्रिया अपनानी पड़ती है। इस बार भी संगम और उसके आसपास के क्षेत्र में दुकान लगाने के लिए जो जमीन आवंटन की प्रक्रिया है वो ऑनलाइन ही की गई है। ऑनलाइन टेंडर के जरिए दुकानों की बिड यानी नीलामी होती है। इस नीलामी के दौरान जो छोटे बड़े दुकानदार ऑनलाइन प्रोसेस के जरिए दुकान की ज़मीन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उनको मेला प्राधिकरण के द्वारा बेस प्राइस से ज़्यादा बिड प्राइस पर ज़मीन का अलॉटमेंट किया जा रहा है। यानी जिसने सबसे ज़्यादा बोली लगाई उसी को उसकी दुकान के लिए ज़मीन की जगह मेला क्षेत्र में आवंटित की जा रही है। ऐसे ही संगम स्थित मेला क्षेत्र में दो ऐसे नाश्ता बनाने वाले दो दुकानदारों से UPNews9 ने बात की, जिसमें एक को बानवे लाख में अपनी दुकान के लिए ज़मीन मिली है और दूसरे को 75 लाख में। ये दोनों दुकानों पर खास तौर से कचौड़ी, लड्डू और जलेबी नाश्ते के तौर पर बेचा जाता है या बेचा जाएगा। लड्डू करीब दो सौ रुपये किलो, जलेबी 120 से 140 रुपये किलोग्राम और कचौड़ी की एक प्लेट करीब 30 से 40 रुपये होगी। हर साल वैसे तो ऐसी दुकानों पर ग्राहक आते रहते हैं। सामान्य दिनों में भी इन दुकानों में रोज की अगर बिक्री की बात की जाए तो 3 से 4 हज़ार रुपये प्रतिदिन के बिक्री होती है। संगम के आसपास कचौड़ी, लड्डू और जलेबी का नाश्ता बहुत ही प्रसिद्ध माना जाता है। हालांकि mahakumbh में श्रद्धालुओं की भीड़ को देखते हुए इन दुकानदारों ने अपने खाने पीने की चीज़ों का रेट इस बार नहीं बढ़ाया है। संगम स्थित महाराज कचौड़ी एवं प्रसाद भोग के नाम से सबसे महंगी दुकान जिनको मिली है, उनकी कीमत बयालीस लाख है। ये दुकान की कीमत सिर्फ एक साल के लिए है। इस दुकान के मालिक पंकज मिश्रा से जब UPNews9 ने बात की तो उन्होंने बताया कि इस दुकान की कीमत बानवे लाख जीएसटी के साथ हुई है। पंकज ने बताया कि इसकी प्रक्रिया मेला प्रशासन के द्वारा रखी गई। हर दुकान का एक बेस प्राइस रखा गया। प्रशासन अपने राजस्व को देखते हुए अपनी जमीन की कीमत निर्धारित करता है। उसके बाद जो ऑनलाइन अप्लाई करता है उसको और जो सबसे ज़्यादा कीमत लगाता है उसको दुकान अलॉट कर दी जाती है। स्क्वायर फीट के हिसाब से रेट निकलता है। उनकी दुकान का बेस प्राइस के हिसाब से पचहत्तर लाख रुपए है और 18 परसेंट जी एस टी लेकर ये तकरीबन बानवे लाख की पड़ी है। टेंडर में जिसका रेट ज़्यादा होता है उसको अलॉट कर दिया जाता है। उनकी ये दुकान करीब पाँच साल से ज़्यादा पुरानी है। हर साल टेंडर निकलता है। सामान्य दिनों का रेट अलग होता है, लेकिन इस बार चूंकि mahakumbh है तो ज़मीन का रेट ज़्यादा है। आम दिनों में बेस प्राइस कम होता है और कुंभ और mahakumbh में बेस प्राइस अलग होता है। पंकज ने बताया कि बानवे लाख जो इतनी बड़ी रकम दुकान के लिए दी गई है उसका पैसा कैसे निकलेगा, ये सब बजरंगबली या माँ गंगे के ऊपर निर्भर है। माँ गंगा की कृपा और बजरंगबली का आशीर्वाद है जो इतने सालों से हम यहाँ पर दुकान चला रहे हैं। व्यापार में हम सोचते हैं कि सब मिलेगा ही, इसलिए सब होता भी है। ऑनलाइन आवेदन करने पर ही आवंटन होता है। हालांकि परेड ग्राउंड पर ही स्थित महाकाल प्रसाद भोग एवं कचौड़ी भंडार के मालिक दीपक चौरसिया का कहना है कि उनको उनकी दुकान का टेंडर इस बार पचहत्तर लाख का हुआ है। पिछले साल ये करीब छत्तीस लाख का था। mahakumbh की वजह से इस बार इस इसका दाम ज़्यादा रहा। दुकान महंगी मिली है। वेंडर इतने ज़्यादा होते हैं, बोली इतनी बड़ी होती है कि ज़्यादा रेट देना पड़ता है। कोई भी इस टेंडर प्रक्रिया में भाग ले सकता है। इतना पैसा देने के बाद इसकी वापसी निकलना ये सब माँ गंगा की कृपा पर निर्भर है।
दुकान का जो टेंडर है वो कितने में हुआ है?
इस बार ये दुकान का टेंडर पचहत्तर लाख का हुआ है साल भर का।
और इसके पहले कितने का होता था?
इससे पहले मेले में कम रहता है, पिछले साल ये छत्तीस लाख का हुआ था।
क्या ये mahakumbh की वजह से ये?
जी अब कुंभ तो है ही है, mahakumbh तो है ही है, उसका तो कुछ वो असर रहेगा। फिर वेंडर भी बहुत हो जाते हैं कुंभ में।
अच्छा, तो इसका प्रोसेस क्या होता है टेंडर का, आपने कैसे लिया?
ऑनलाइन टेंडर होता है, प्राधिकरण द्वारा ऑनलाइन निकलता है, वेबसाइट पे उस, उससे टेंडर डाला जाता है। उस पर उस पर कोई भी भाग ले सकता है, ये नहीं है कि आप ही लोग, एक ही दो लोग, पूरा ऑल वर्ल्ड वो ऑल ऑल निकलता है, ऑल इंडिया समझिए आप वेबसाइट पे।
तो ये तो ये आ, क्या माना जाए, क्योंकि पचहत्तर लाख बहुत बड़ा अमाउंट होता है, तो साल भर में कैसे मतलब अब ये कमाई जो है रिकवर?
अभी तो गंगा जी जाने, हनुमान जी जाने, जिनके दरबार में हम लोग बैठे हैं।
बाकी वही सब जानेंगे।
नॉर्मली रेट क्या होता है, कैसे मतलब आप ये कस्टमर आता है तीस से चालीस रुपये आप प्लेट कचौड़ी दे रहे हैं, बहुत लंबा अमाउंट है पचहत्तर लाख।
अब भाई अब अमाउंट हम हमने दे दिया तो कस्टमर से वही लेंगे जो वाजिब रेट है ना। मेले में बैठे हैं तो उसका भी तो ख्याल करना है। अब ये थोड़ी नहीं कि हमारी दुकान महंगी है तो हम सौ रुपये प्लेट बेचेंगे, या फिर सौ रुपये प्लेट बेचेंगे तो उस हिसाब से देसी घी में दें। जो जनरली रेट चल रहा है वही लिया जाएगा ना।
है। मेला क्षेत्र में सड़क किनारे पटरी पर दुकानदार लगाने वाले छोटे दुकानदारों का कहना है कि हम लोग हर साल यही दुकान लगाते हैं और अस्थायी रूप से यहाँ रहते हैं। मेला प्रशासन जहाँ कहेगा वहाँ दुकान लगा लेंगे। बता दें कि इस बार mahakumbh 2025 में मेला प्रशासन को दस हजार से ज़्यादा दुकानें आवंटित करने का टारगेट दिया गया है।
जो दुकान लगाई है ये कैसे लगाई है, मतलब टेंडर के हिसाब से लगाई है या कैसे लगाते हो तुम लोग?
जी। ये टेंडर वाली नहीं है सर, ये ऐसे हमेशा लगती है। वो बहुत बहुत सालों से ऐसे ही लगती है। टेंडर की दुकानें और होती हैं, अभी टेंडर हुई है। एक दो तीन चार दुकानें यहाँ पर हुई अभी और नहीं हुई।
तो ये मेले में मान लो जैसे अब मेले की शुरुआत हो गई है
ये मेले में सर हटा दिए जाएंगे।
तो फिर कहाँ जाओगे?
ये सर अस्थाई तो अभी जगह हम लोग को दिया नहीं गया, वैसे भी मेले की बाहर ही हम लोग को मिल सकता है। और झूले वूले की तरफ भी जगह ऐसे खाली रहेगा तो लगा लेंगे हम लोग।
तो कितनी कमाई हो जाती है और दिन भर की?
कमाई का सर हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार होता है।
तो मेले में दिक्कत है कि जैसे हटा दी गई दुकान तो कैसे?
मेले में दिक्कत तो वही है, कहीं ना कहीं देख के एडजस्ट किया ही जाएगा थोड़ा बहुत।
हेलो।
UPNews 9 के लिए prayagraj से विमल श्रीवास्तव की स्पेशल रिपोर्ट।